नमेशकार दोस्तों ऐसा लग रहा है साउथ अफरिका अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रहा है in last 27 years मैं 27 साल इसले कह रहा हूँ क्योंकि 1994 के पहले आपको याद होगा अपार्थेट का पुरा समय चल रहा था उसके बाद elections हुआ नेलसल मंडेला प्रेसिडेंट बने थे लेकिन अब जाकर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा वॉयलेंस वहाँ पर देखने को मिलेगा साउथ अफरिका में 72 लोगों की अलरी मित्ती हो चुकी है कई सारे लोगों को यहाँ पर अरेश्ट किया जा चुका है तो इसके बारे में हम देखेंगे जानेंगे कि exactly चल अपने सुना भी होगा काफी लंबे समय था की प्रेसिदन बने रहते करीब 10 साल से उपर 15 साल के आसपास जाकोब जूमा इनको जो है जेल में भेज दिया गया है जो है जो है लोग काफी जाधा गुसता हो गया है और अग्जनी हो रही है और करी बहदतर लोगों की अलरी जाने जा चुके हैं, जो पुलिस है, मिलिटरी है वो फायरिंग स्टन ग्रेनेट्स का इस्तमाल कर रही है, रबर बुलेट्स हो गए, उसका इस्तमाल किया जा रहा है, और इनको जो जुमा की मैंने आपको बात किया, ये 15 साल का पुरा इनका जेल का कारकाल है ऐसा बताया जा रहा है कि वो 15 साल नहीं 15 महने के आस पास वो जेल में रहेंगे और इस्पेशली उनका जो होम प्रोविंस है साथ अफ्रिका में कौाजूलू नताल ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ मैप में आप ध्यान से देखेगा ये अफ्रिका का मैप आप देख भारे होगे और साथ अफ्रिका आपको पता है एकदम सदन साइड में आपको देखने को मिलेगा और right side में आप जैसा की देख सकते हो South Africa की जो boundaries है अलग-लग देशों के साथ काफी सारे देश मिलेंगे, एक तो नदन side में पूरा आप देख पाऊगे, नमीबिया हो गया, बोट्सवाना हो गया, इसके लाबा जिवाबवे भी ध्यान रखेगा है, मोजांबिक भी है, और साथ एक बहुत important देश है, छोटा सा country है, लिसो थो, ये पूरा South Africa के अंदर ही आता है, मतलब कि इनको अगर cross करना है, तो South Africa जाकर ही ये cross कर सकते हैं दूसरे देश में, और South Africa के अगर हम बात करें, इसकी capital जो है, ये भी आपको ध्यान रखना है, तीन main capital कहते हैं, जैसे हमा इसके लावा यहाँ पर Blomfontein, जो है, ये आपका judicial branch है, judicial capital कहा जाता है, जो Supreme Court हो गया, वो बैठती है, और यहाँ पर Cape Town हो गया, आप सदन साइड में आप देखेंगे, Cape Town जो है, ये आपका legislative branch है, मतलब कि legislature जो है, वहाँ पर work करता है, कानून वगरब पास की जाते हैं, वो capital है, तीन main capital है, इसके लावा, Jonas Burke को कहा जाता है, financial capital, लेकिन वो एक अलग मामला है पुरा, लेकिन तीन main capital आपको ध्यान रखना है, तो यहाँ पर हम बात करे हैं, जो Jacob Zuma का province है, Quazulu Natal, तो यहाँ पर अलग-अलग province, टोटल 9 province है वहाँ पर, और ये Quazulu Natal याप देख पा र दिया क्या है, और especially Jonas Burke और Durban, जो काफी important शहर है, आप यहाँ पर देख पाऊगे, यह Durban आपका इसी particular province में आता है, Quazulu Natal में, और बहुत important port वगर है Durban, तो वहाँ पर काफी सारी चीजों को close करना पड़ गया है, और इसकी वज़य से अब क्या हुआ है, कि COVID-19 का जो vaccination program चल तो यहाँ पर जैसा मैं आपको बता रहा था कि जो जकॉद जूमा है, उनको release करने की मांग कही जा रही है, जो 15 महिने के लिए जेल में भेजा गया है, वो करीब 2009 से 2018 तक यहाँ पर President बने वे थे, तो उनके उपर corruption का चार्ज लगाए गया, corruption का चार्ज अगर मैं आपको ब बनाये चाते थे, उनका direct influence होता था with controversial Gupta family, I'm sure आपको याद होगा एक दो साल पहले काफी news में चल रहा था, ये भारत से ही रिलेट करते हैं, और एक प्रकार से आप कह सकते हो कि वो जैकॉद जूमा नहीं चला रहे थे cabinet को, वो पुरा Gupta family एक प्रकार से चला रहे थी, इतन जादा influencer का बहुत बड़ा कारोबार है वहाँ पे, तो इन्होंने अपने कारेकाल के दोरान तो यहाँ पर किया ही है, corruption वगरा, इसके अलाबा, 1999 में भी कुछ arms procurement deal वगरा हुआ था, उसमें भी corruption के charges बताए गया है, तो corruption के charge को लेकर उनको court वगरा बुलाए गया था, आप आ corruption के बाद भी, तो actual में अगर आप देखोगे ना किसी देश में इस तरह की जब problem होती है, तो उसको trigger चाहिए होता है, वैसे South Africa में अगर आप देखोगे पैंडमिक को लेकर बहुत जादा गुसा है लोगों में, जो economy बहुत तीजी से fall हो रही है, उसको लेकर गुसा है, तो इन सब के लिए क्या होता है, कि अचाना से कोई trigger चाहिए होता है, तो ये एक प्रकार से आप कह सकते हो, trigger मिल गया और लोग गुसा हो गया, तो main कारण अगर आप देखोगे तो pandemic और falling economy आप कह सकते हो, अभी तक कि उनके इतिहास में 1946 के बाद से सबसे बड़ी गिरावट व एक survey कराए गया था वहाँ पर और उसमें देखा गया करीब 10 million people, वैसे उनकी population करीब 6 million के आस पास आप कह सकते हो, तो उसमें से 1 sixth population, you can just imagine, 1 sixth population जो है, वो आपका hunger से गुजर रहा है, मतलब पिछले 7 दिनों में वो hunger से पेड़ित थे, तो अगर इस प्रकार की situation होगी, तो ज वो ने का है कि जो भी लोग violence कर रहे हैं, ये कोई भी justification नहीं है, अगर आप गुसा हो, hurt हुए हो, economy को लेकर, जिस भी चीज़ों को लेकर, लेकिन violence करना ये सही समधान नहीं है, यहाँ पर सरकार जो economy को rebuild करने की कोशिश कर रही है, उसकी वज़ए से लोग जो loot कर रहे हैं, वोईलेंस कर रहे हैं, इसकी वज़ए से economy काफी और ज़्यादा effect हो रही है, तो ऐसा लोगों को नहीं करना चाहिए, ऐसा ruling government का कहना है, लेकिन opposition का कहना है कि देखे ये simply आप criminals के उपर blame कर दो, ये बहुती easy option है, लेकिन आपको खुद से सवाल पूछना होगा कि आखिरकार society में इतने सारे जो young people हैं, वो क्यों ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास काम नहीं है, job नहीं है, इसकी वज़ए से ये problems आपको देखने को मिल रही है, और इन सारी चीज़ों को देखते वे सरकार ने finally क्या किया है, कि जो military है, उसको यहाँ पर deploy कर दिया है, ताकि South Africa की police को मदद यहाँ पर मिल सके, अगर इसकी वज़ए से हम problems की बात करें, तो obvious ही बात है, वहाँ पर एक तो मैंने आपको बताया है, जो जान है, वो काफी जादा कहीं है, 72 लोगों से जादा जाने अलड़ी जा चुकी है, अभी कितनी और होंगी, कितने नहीं तो और जादा यहाँ पर नुकसान हुआ होगा, वहाँ की जो डर्बन मैंने भी आपको city दिखाया, वहाँ की country की largest refinery, उसको shut down करना पढ़ गया है, United Nation ने कहा है कि अगर इसी प्रकार से disturbance बढ़ता रहा, तो यह problem को और जादा बढ़ाता जाएगा, इसे हमें रोकनी क्या हो रखता है, और इन सारी चीजों को देखते वे करीब 1200-1500 लोगों को अरेश्ट किया जा चुका है, जिसमें बच्चे हैं, महिलाएं हैं, older people भी शामिल है, अब भारत की तरफ से गर हम बात करें, तो हमारे जो external affair minister है, एस जैसंकर साब, उन्होंने बातचीत की है, वहाँ के foreign minister से, और उनके foreign minister ने यहाँ पर बुला है, कि law and order को हम control करने की कोशिश कर रहे हैं, तो यह अभी भारत और South Africa में बात हो चुकी है, तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको अभी समझ में आ गया होगा, कि exactly चल क्या रहा है South Africa में, क्यों इतना जादा violence देखने को मिल रहा और इसका जो right answer है, आपको पता ही है, मेरे Instagram पर तुम मिले गई, वहाँ पर अगर आप नहीं हो, कोई बात नहीं, टेलिग्राम से भी ले सकते हैं, इसका सही हुतर, मैं कई सारे MCQs यहाँ पर डालता रहता हूँ, stories के form में आप जाकर play कर सकते हो, बाकि अगर आपको इसका PDF यह लगलग social media पर जोड़ना चाहते हैं, तो आज सकते हैं, और अगर आप UPSC की तयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की preparation कर रहे हैं, definitely आप हमारे app को download कर ये, studyiq.com पर जाएगे, काफी affordable rates पर सारे courses आपको available हो लाएंगे, और I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आए होगा, मिलता है उनक्स time till then, thank you very much, see you soon.